नमस्कार दोस्तों, शादी सीज़न स्टार्ट होने वाला है और आप में से कोई भी दूल्हा दुल्हन बनने वाले हैं या अपनी सिस्टर ब्रदर की मैरिज में जाने वाले हैं तो आप ये पेस्ट लगाइए जिससे आपका चेहरा बिल्कुल बेदाग और गोरा हो जाएगा। तो चलिए आइए रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं, वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूं प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सांवला रंग या काला रंग होना ये आम बात है, लेकिन सच मानो या सच कहे तो जब हम कहीं जाते हैं तो चाहे कितने अच्छे कपड़े पहन लें, सुंदर सुंदर दिखा बनने की कितने भी कोशिश कर ले, लेकिन हमारा कालापन कहीं न कहीं हमें बहुत एम्बेरस फील कराता है। सुंदर दिखना आज के ज़माने में हर कोई चाहता है। कई क्रीम लगा चुके हैं लोग, कई नुस्खे आजमा चुके हैं। दोस्तों, इस नुस्खे का आप उपयोग कीजिए और अगर आप अभी दुल्हन बनने वाले हैं या दूल्हे बनने वाले हैं तो इस नुस्खे का उपयोग ज़रूर कीजिएगा। ये नुस्खा आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा। आप चाहे तो फेस के साथ साथ फुल बॉडी पर भी इस नुस्खे का उपयोग कर सकते हैं। आप जैसे कि देख रहे हैं, मैंने बॉल में दूध लिया है दो चम्मच के करीब। दोस्तों, आपको यहाँ पर कच्चा दूध लेना है। कच्चा दूध यहाँ पर आपके लिए एक टोनर की तरह काम करेगा। आपकी स्किन से सारा मेल, डर्ट, पॉल्यूशन अंदर तक, पोर्स के अंदर तक जाकर पूरी गंदगी बाहर करने का काम करेगा। साथ ही साथ आपकी स्किन को मॉइस्ट भी करेगा अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो। दूध हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दूध को पीने से तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं, हड्डियाँ मजबूत तो होती ही है, लेकिन जब दूध हम हमारे चेहरे पर या बॉडी के अन्य अंगों पर लगाते हैं या मलाई लगाते हैं दूध की, तो हमारा चेहरा या पूरा शरीर पूरी तरह से साफ़ हो जाता है, किसी भी प्रकार की गंदगी उसमें नहीं रहती है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं, मेरे इस चैनल पर ब्यूटी पार्लर के वीडियो अपलोड होते रहते हैं, मेरे पार्लर के वीडियो अपलोड होते रहते हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं ऐसे ही वीडियोस पाना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Because मेरा इस चैनल पर आपको ब्यूटी टिप्स, पार्लर के लाइव वीडियो, अगर आप पार्लर का कोर्स सीखना चाहते हैं वो, और साथ ही आपको बीमारियों से रिलेटेड नुस्खे भी मिलेंगे। आपने देखा, मैंने अभी सेकेंड इंग्रेडिएंट इसमें ग्राम फ्लोर मिलाया है, यानी कि बेसन का आटा। दोस्तों, बेसन का आटा हमें गोरा करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होता है, क्योंकि बेसन में कुछ ऐसी प्रॉपर्टी होती है, ये हमारे फेस या पूरी बॉडी से एक्स्ट्रा ऑयल को पूरी तरह से रिमूव कर देता है। आप सभी को बता दूं कि आप लोगों की अगर बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आप सिर्फ़ और सिर्फ बेसन, सॉरी, बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप सिर्फ़ और सिर्फ बेसन पानी में मिलाकर या गुलाब जल में मिलाकर लगाएं, पूरी गर्मी के सीज़न में आप यकीन मानिए आपको एक भी पिंपल मुहासा नहीं उठेगा और साथ ही साथ आपकी स्किन बिल्कुल ग्लोइंग लगेगी, टाइट रहेगी स्किन आपकी। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा पेस्ट थोड़ा सा थीन हो गया है, आप उसे और थोड़ा सा चाहे तो बेसन मिला सकते हैं। अब यहाँ पर हम तीसरा इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं, वो है कोकोनट ऑयल। दोस्तों, कोकोनट ऑयल में विटामिन ई होता है जो हमारे चेहरे से खील मुहासे दाग धब्बों को पूरी तरह से रिमूव करता है। और मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो रेमेडी है, ये जो नुस्खा है, वो ऑल स्किन टाइप लोगों के लिए है जिनकी स्किन मीडियम रहती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसमें कोकोनट ऑयल ना मिलाएं, उसकी जगह गुलाब जल मिला लीजिए। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप नारियल का तेल मिलाएं। अब मैं आपको बताती हूँ इसका उपयोग आपको कैसे करना है। आपने अपने बॉडी पर या फेस पर या हाथों पर, जांघों पर, जहाँ पर भी इसे लगाना है वहाँ पर कम से कम पंद्रह मिनट तक अच्छे से मालिश करनी है, क्योंकि मालिश करते वक्त बहुत मज़ा आएगा, क्योंकि इसमें हमने दूध डाला है जो बहुत ही चिकना मसलने पर लगता है। आप इसकी पंद्रह मिनट तक एटलीस्ट मालिश कीजिए, फिर इसे आप ऐसे ही लगे रहने छोड़ दीजिए दस पंद्रह मिनट तक। उसके बाद आप इसे वॉश कीजिए और एंड तक मेरे हाथों पर आप रिज़ल्ट देखिए। मैंने एक हाथ पर मालिश कर रही हूँ और एक हाथ पर, और ये तो कम सिर्फ एक मिनट की मालिश में आपको अपने फेस सॉरी हैंड पर बता रही हूँ। दोस्तों, आप लाइव रिज़ल्ट देख लीजिएगा, मैं अभी हैंड वॉश कर कर आपको बता देती हूँ। दोस्तों, चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में आप भूल जाएंगे। वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स जो भी दुल्हन बनना चाहती हैं या दुल्हन बन बन रही हैं उनके साथ ये रेमेडी शेयर कीजिए। एक महीने तक ये रेमेडी का उपयोग कीजिए। आप सभी को इस रेमेडी को हफ्ते में तीन बार उपयोग करना है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो। ये रिज़ल्ट देगी, आपके कलर को धीरे धीरे बहुत ही ज़्यादा गोरा कर देगी। देखिए मेरे एक हाथ और दूसरे हाथ में कितना डिफरेंट नज़र आ रहा है दोस्तों। तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अंत तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching, bye bye दोस्तों।